दोस्तों, बिहार में जो dairy farming का एक लहर चला हुआ है और सभी युवा वर्ग जो हैं इसमें बढ़ चढ़ के अपनी भूमिका निभा रहे हैं। इसी क्रम में हम पहुंचे हैं बिहार के Siwan डिस्ट्रिक्ट में। हमारे पीछे जो डेयरी फार्म देख रहे हैं लगभग 12 पशु हैं, सब टॉप ब्रीड में हैं। यहाँ का फीडिंग बहुत ही बढ़िया है, मैनेजमेंट बहुत ही बढ़िया है। तो आइए हम मिलवाते हैं यहाँ के जो ऑनर हैं और सारे मैनेजमेंट और फीडिंग की चर्चा करते हैं। तो हमारे इस वीडियो पे बने रहें, अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और हमारे चैनल pk ka dairytechnique में आज हम Siwan डिस्ट्रिक्ट में हैं। थोड़ा अपने बारे में जानकारी दें और ये कौन सा जगह है इसके बारे में बताएं।
सर ये हमारा डिस्ट्रिक्ट Siwan है, ग्राम लेथा टोला केवल था। मेरा नाम माधव सिंह है।
कितने दिनों से पशुपालन कर रहे हैं आप?
ये सर मैं चार साल से पशुपालन कर रहा हूँ।
कितनी गायों से शुरू किए थे?
सर मैंने एक गाय से स्टार्ट किया था जिसका नाम लक्ष्मी है, उधर में खाती है, तो वही गाय लाया था तो हमें अच्छा लगा, बस इसमें बढ़ते बढ़ते इन्वॉल्व हो गए सर।
अच्छा अच्छा, यानी एक गाय से स्टार्ट किए थे आज?
जी जी जी, मैंने घर पे ही रखा था।
अच्छा अच्छा, अभी टोटल कितनी गायें हो गई?
अभी सर ये बड़ी वाली है हमारे पास आठ नौ गाय है और ये बच्चे तीन बच्चे।
अच्छा, जहाँ पे मैं फार्म देख रहा हूँ रियल में बहुत ही खूबसूरत जगह है। यहाँ चारों तरफ खेत है, फसल है, उसके बीच में ये डेयरी फार्म बहुत ही शांत है।
जी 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 सर।
तो ये जो आप चार साल से कर रहे हैं, आपका क्या कैसा ये अनुभव रहा चार साल में, क्या क्या परेशानियां आई?
सर इसमें परेशानियां बहुत है, बशर्ते कि अगर ध्यान से अगर विधिवत से देखा जाए तो कुछ नहीं है, बस इसमें केयर करना ज़रूरी है सर।
जी जी,
इनकी डिवार्मिंग हुआ या तो इनका जो भी मैंने इनका दवा बीरो जो भी लगता है टाइम से सारा कुछ किया जाए तो कोई परेशानी नहीं है। लापरवाही इसमें ही परेशानी
तो आपके चार साल में जो एक छोटा मोटा कुछ समस्याएं आई थी, उससे आप कैसे उभरे और कैसा चला?
जी सर हमारी मेन इसमें समस्या फीड की थी।
जी जी,
फार्म सक्सेस करने में सर आपको भी पता है साठ से सत्तर परसेंट भूमिका है फीड का, जिसमें फीड अच्छा ना होने के कारण हम लोग का थोड़ा दिक्कत होता था।
हम्म हम्म।
अभी आपकी जो फीड आई हमारे पास krishipalak, बहुत मैंने उससे हम खुश है और अच्छा उसका रिजल्ट है।
कितने दिनों से आप इस्तेमाल कर रहे हैं?
सर इसको हम अभी करीब एक या डेढ़ महीने से इस्तेमाल कर रहे हैं। इसमें हमारी जो दो तीन गाय का जो प्रॉब्लम था, किसी किसी में दाना आना या तो वही गाय थी जो रुक रुक के पहनाती थी, उसका मैंने सारा समस्या लगभग इस फीड से हमें संतुष्टि महसूस हुआ है सर।
हम्म, अच्छा, और क्या बेनिफिट हुआ? दूध आप कहाँ देते हैं?
दूध सर हम ज़्यादा रिटेल में करते हैं और जो बच जाता है वो होटल में देते हैं।
अच्छा, तो होटल में तो जनरली फैट एसएनएफ के अनुसार या खोआ के अनुसार,
हाँ जी सर, वो खोआ के हिसाब से लेते हैं।
अभी कैसा क्या हो रहा है?
सर पहले हमारा दूध का जो मूल्य निकलता था वो एक सौ पैंसठ सत्तर से ऊपर खोआ नहीं जाता था।
हाँ,
आज का मैं डेट का बात बता रहा हूँ, आज मैंने खोआ अपने हाथों से देखा वहाँ पे तो दो सौ पाँच ग्राम गिरा हुआ था।
हम्म, ये कैसे हो गया?
ये सर फीड का सारा फीड का सर भूमिका है, फीड का ही कमाल है
अच्छा, हरा चारा का भी पूरा आपका प्रबंधन।
जी। हम लगभग सत्रह से अठारह कट्ठा तक हरा चारा की मैंने नेपियर हुआ जो भी उपलब्ध मैंने लगभग हम हरा चारा की मैंने व्यवस्था इनके साथ रखते हैं।
अच्छा, यानी कि हमेशा बारह महीना आपके यहाँ हरा चारा रहता है।
जी, थोड़ा बहुत कम बेस चलता है, लेकिन वो जो कम बेस होता है वो तो इधर से हम मिनरल मेंटेनेंस कर लेते हैं। लेकिन ठीक
अच्छा, ये गाय सब जो देख रहे हैं बहुत ही अच्छा ब्रीड में है, ये गाय कहाँ से आप लिए?
सर, गाय मैंने तो इधर से किसानों से ख़रीदा था। ये जो है ये मेरी गाय, मेरे घर की बच्ची है। ये abs का semen एक डॉक्टर से लगवाए थे।
अच्छा, ये हम्म
अभी ये लगभग तीन तीन महीने चौदह दिन के अभी प्रेग्नेंट है और आगे देखिए क्या रिस्पॉन्स हमें देती है।
हम्म बहुत टॉप ब्रीड में है।
जी, उसकी बच्चा है वो जब मिल्किंग पे रहती है।
हाँ, अच्छा, वहाँ
अभी सर इसको ड्राई कर रहे हैं, ड्राई हो चुकी है अब, थान में थोड़ा सा दूध बचा।
हम्म
ये पीक पे सर रहती है तो ये हमने इसे बच्चा पिला के सत्ताईस लीटर दूध इसे लिए है बच्चा पिला के।
लिए हैं। अच्छा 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 अच्छा, अभी ड्राई का अच्छा वो
इसकी इसी की वो बेटी है, है इसी में सीम लगवाए थे भी इसकी।
ऐसे ड्राई कर रहे हैं, कितना दिन हो गया होने वाला है बच्चा देने में?
अभी इसका अभी सर टाइम ये लेगी करीब तिहत्तर चौहत्तर दिन इसके पास अभी टाइम।
टाइम है, तो आप अभी से ड्राई करना शुरू कर दें।
अभी इसको शुरू कर दिए हैं और अभी एक टाइम किए हैं इसका ऐसे धीरे।
हाँ हाँ, अच्छा, इसमें आपका क्या प्रबंधन रहेगा आगे का जो ट्रांजिशन पीरियड होता है, जब गाय में बदलाव आता है, जब बच्चा देने के दौरान जो उसमें समस्याएं आती है, उसके लिए क्या आपका प्रबंधन रहेगा?
जी जी, मतलब कि सर हमें मेन आपकी फीड चाहिए, हमें फीड ही चाहिए इसकी।
जी। हम्म
जैसे हम आपका वो ट्रांजैक्शन फीड चला रहे हैं, उस गाय के ऊपर चला रहे हैं, इसकी दुहान पे ये भी अच्छी दूध करती है, सत्रह से अठारह लीटर तो दूध ये भी गिराती है।
हम्म हाँ हाँ,
ये दूध पे माने पूरा वीक हो गई थी, अभी ये वन मंथ से खा रही है, लेकिन इसका बॉडी स्कोर बहुत माने अच्छा दिख रहा है।
अच्छा, हाँ
ऐसा भी नहीं ज़्यादा हम देते हैं इसको, करीब दो से ढाई किलो एक टाइम में दे रहे हैं अभी।
अच्छा अच्छा, ट्रांजिशन फील्ड।
जी जी जी,
अच्छा अच्छा, इसमें मतलब बदलाव दिखा है।
बहुत बहुत बदलाव दिखा है सर। ये पहले भी में भी ऐसे नहीं थी जब बच्चा दी थी तो ये दूध पे पूरा थोड़ा डाउन हो जाती है गाय, लेकिन दूध बहुत अच्छी देती है।
हाँ हाँ हाँ, ये कितना तक दूध जाती है इसका?
ये सर जो पीक पे रहती है तो उन्नीस से बीस लीटर तो दूध बच्चा पिला के देती है। ऐसे पूरा मिल के इसका निकाले तो हम तेईस लीटर तक दूध इसका निकाल। जी जी
तेईस लीटर तक। तो यही चीज़ आप इसमें देखें चेंजिंग, तो इसमें भी ट्रांजिशन करने जा रहा है।
जी जी, इसी पे हम कुछ
आपके पशुपालन में ये जो ट्रांजिशन का नया कॉन्सेप्ट आया है, जो फीडिंग आया है, जो जनरली बिहार में पहले लोग नहीं कर रहे थे लेकिन अब कर रहे हैं, तो इससे आपके dairy farming में बदलाव लाएगा?
जी बहुत बदलाव लाएगा सर। हम तो मैंने सोच रहे थे कि हमारे लिए फीड नहीं, कोई भगवान मिल गए हैं सर। जब इस फीड को खिलाए ना सर, वो गाय अभी हिट में है, लेकिन उस गाय का दूध था करीब करीब बेरा पे सात के जी।
अच्छा, हाँ, हम्म हम्म, ये ये गाय, हाँ।
हाँ, अभी हीट में है, हीट में रहने की वजह से इसका दूध थोड़ा डाउन हुआ है।
हाँ हाँ
तो इसका टाइम पे सात लीटर तक दूध था सुबह और छः लीटर शाम का, तेरह लीटर दूध था।
हाँ हाँ,
इससे मैंने उस फीड से पाँच महीने बच्चा दी हुई गाय, इसने अपने टाइम पे इसने आठ किलो और सुबह में नौ किलो, सत्रह के जी तक दूध पर गई थी इस फीड से सर।
हम्म हम्म हम्म, अच्छा अच्छा, वाह वाह, मतलब आप इससे पूरा संतुष्ट हैं।
इस बहुत अच्छा संतुष्ट है सर।
फ़ीड का तो हम जयकारा लगाएँगे।
हाँ, नहीं तो हरा चारा का प्रबंधन है। अब बरसात के मौसम में हरा चारा का कैसे क्या होता है?
जी सर, बरसात में हमारे पास ऐसे खेत हैं जिसमें कि मैंने मैं धान उन नहीं लगाता हूँ अपने खेतों में।
हम्म।
जैसे वहाँ पे है, ऊपर है, ऊंचास पे है, उस साइड में है।
अच्छा अच्छा। हाँ
यहाँ पे अभी हमारा देखिए उधर में जो घास दिख रहा है ना नेपियर, वो हमारा ही है।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
यहाँ पे पाँच कट्ठा जो इधर लगाए हैं वो भी नेपियर हमारा ही है।
हम्म हम्म हम्म।
जी जी जी।
तो मतलब आपको बरसात में भी
हाँ, मेंटेन कर लेते हैं मैं, हाँ थोड़ा बहुत कम बेस चलता है लेकिन मिला जुला के मेंटेन करते हैं।
साइलेज का आप नाम सुने होंगे?
सुने सर, मंगा के खिलाए भी थे सर, हम खिलाने में बड़ा शौकीन है, हम पैसा नहीं देखते हैं सर, ठीक है, लेकिन हमें व्यवस्था नहीं मिल पाता है सर।
अच्छा, खिलाए होंगे। अच्छा, तो खुद का बनाने के लिए नहीं सोचे हैं?
सोच रहे हैं सर इसको सिस्टम में थोड़ा लाया जाए धीरे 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 धीरे।
हम्म हम्म
जी जी, ऐसा ही है। अब देखिए विचार बना है कुछ, अगर बैंक की सहायता अगर मिल जाती है, कुछ कागजाती कार्रवाई हुआ है, अगर हो जाता है तो सर इसको बढ़िया से करेंगे और साइलेज भी बनाएंगे सर, ऐसी बात नहीं है।
हम्म। अच्छा अच्छा।
हमारा विचार है यहाँ से वो नहर है ना, वहाँ पे फर्म डालने का, वहाँ पे मेरा अच्छा खासा ज़मीन है और नहर है सर, नहर पे बहुत व्यवस्था हमारा बन सकता है।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। ओ।
तो सोच रहे हैं इसको भूसे की गोदाम बनाए इसको सर।
अच्छा अच्छा।
घर के पास में रहने की वजह से इधर मैंने शेड डाला, लेकिन शेड भी डाला हूँ सर तो हमारी गाय बड़ी आनंद से रहती है, इससे हाइट भी अच्छे दिए हैं।
हम्म हम्म। अच्छा, शेड शेड जैसे हाइट दिए हैं और इसमें एस्बेस्टस देख रहे हैं।
जी जी जी।
ओ तो ये वे
उसके ऊपर जाइएगा तो पुआल डाल देते हैं, गर्मी जब आता है ना।
अच्छा, एस्बेस्टस के ऊपर पाल दिए हुए हैं।
जी।
और ये मच्छरदानी जो देख रहे हैं?
ये सर बरसात में ना पूरा इसको हम पैक कर देते हैं, उसमें पूरा फंसा फंसा के पूरा पैक कर देते हैं।
अच्छा अच्छा।
जैसे बारिश होता है तो गाय बहुत आनंद में रहती है सर।
हम्म। अच्छा।
अगर पानी भी आएगा ना तो वो जैसे फोगर की तरह आएगा और गाय भीगेगी नहीं है बड़ी पूरा इसको गिन दिए थे।
फॉगर के तरह। हाँ हाँ।
अभी सब ये हो गया है, अब इसका अब तिरपाल लगेगा, ठंडी का मौसम आ गया।
ये जो सेट है इसका हाइट क्या होगा लगभग?
इसका हर इस साइड में है पंद्रह फीट, इस साइड में चौदह
हाँ। तो बहुत अच्छा खासा अच्छा मतलब स्पेस दिख रहा है यहाँ पे।
फीट। जी जी
तो माधव जी, आपका लगभग चार साल का dairy farming में एक्सपीरियंस हो गया है, हर एक तरह का गर्मी बरसात हर एक मौसम को आपने देखा है।
जी सर। जी सर।
इस बार का गर्मी का मैनेजमेंट आपका कैसा रहा?
सर इस बार गर्मी का जो मेजरमेंट था, पहले तो परेशानियां थी, जो परेशानियां होती तो थोड़ा मिनरल बढ़ा बढ़ा के इनको माने मेंटेन ग्लूकोज उलकोज दे के कर लेते थे।
हम्म। हम्म।
लेकिन अभी जो एक महीना पहले आपकी जो फीड आई वो मैंने उनको खिलाना किया, तो वो जो मेरी गाय है वो बहुत टेस्ट में आती थी।
हम्म। जी जी, बड़ी वाली जो है, बड़ी वाली गाय।
हाँ, लेकिन उस गाय को मैंने दाना चार दिन, तीन चार दिन दिए हुए हुआ था, तो मैंने उसका देखा रिजल्ट तो बहुत मैंने बढ़िया सिस्टम में ये मैंने जीवन व्यतीत कर रही थी, तो थोड़ा भी हाँफना डाँफना नहीं था इसका।
हाँ, मतलब क्या? अच्छा, हाँफने में कंट्रोल किया।
जी, बहुत अच्छा कंट्रोल हुआ।
तो समर मैनेजमेंट में जो है सो ये फीड आपको काम करेगा सही?
जी जी, एकदम काम करेगा सर।
पहले आपको क्या दिक्कत होता था गर्मी के मौसम?
पहले सर गाय थोड़ा टेस्ट में आ जाती थी, दूध टूट जाता था गर्मियों में। गर्मियों में कभी कभी बुखार की संभावना आ जाती थी, लेकिन हम अब हमको ऐसा लग रहा है कि हमारी समस्या जो है वो दूर हो चुकी है।
हम्म। हम्म।
हम कितने कंपनियों का फीड खिलाए हैं सर, चार साल में अपने से भी बना के खिलाए हैं मैंने। बहुत और दो दो एक दो आदमी और भी आए थे फीड वाले, उनका भी मैंने खिलाया, लेकिन रिजल्ट हमें जो इस दाना से मिला krishipalak से, वो मुझे किसी से नहीं मिला।
हम्म। अच्छा अच्छा।
जी जी, हम ये दाने के वजह से सर हम इस फार्म को डेवलप करने वाले थे, नहीं तो हमारा दिल इसे धीरे धीरे बैकअप में जा रहा था।
हम्म। यानी ये समस्याएं
इस गाय को सर देखिए, इस गाय की क्या सिस्टम थी, ये, ये पहले दूध देती थी, दूध पूरा नहीं छोड़ती थी।
हम्म। हम्म।
ये पाँच महीने का प्रेग्नेंट है, ये मेरी पहली गाय है, इसका नाम लक्ष्मी है सर।
हम्म। अच्छा अच्छा, यही गाय की बात बता रहे।
जी, इसी को मैंने लेके आया था, तो ये दूध कर रही थी करीब करीब चौबीस से पच्चीस लीटर, ठीक है ना।
हम्म हम्म हम्म।
तो हम घर पे भी पहले हमारे टायर बल रहता था, पशु वाले भी रहते थे, तो इसको मैंने अच्छा से मेंटेन किया और आपकी चैनल मैंने देखता था।
जी जी, थैंक यू.
<laughs> ठीक है सर।
हाँ हाँ।
तो उसमें देखा जब मिनरल ऐसा ऐसा मैंने देना चाहिए, कैल्शियम देना चाहिए, तो अकेली थी, बहुत अच्छा से इसको मैंने खिलाता था।
हम्म। हम्म।
तो एक मंथ वैसे रिटेल में दूध दिया जाता था, बाकी बाकी घर पे बच्चे जो खाते थे खाते थे।
हम्म।
जब मंथ जब खलास हुआ तो लोगों ने तीन टीचर है जिनके घर में दो दो लीटर दूध जाता था, तो वो जो पेमेंट लेके आए ना, एक तारीख से लेके पाँच तारीख तक हमें ग्यारह हज़ार रुपया तक दूध का पैसा मिला।
हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा।
तो हम इसकी काउंटिंग चालू कर दिए।
हम्म।
ये हो सकता है कि यार एक महीने में इतना पैसा आया है तो दो तीन रखेंगे तो मज़ा आएगा ना।
हम्म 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 हम्म, बिल्कुल।
तो मैंने क्या किया, ये एक और गाय खरीद के लाया, ये वाली गाय, ये बड़ी वाली, ये लेके आया तो ये फर्स्ट लैक्टेशन में थी जिसकी बच्चिया हुआ है, अब ये तीसरे में बच्चा देने वाली है।
हम्म। अच्छा, ये बड़ी वाली। हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा।
तो ये भी दूध पच्चीस छब्बीस लीटर कर रही थी। हमारे पास दो ही गाय में बयालीस सैंतालीस लीटर दूध रिटेल होने लगा सर।
अच्छा अच्छा।
और दूध पचास रुपये देता था तो डेली दो हज़ार रुपया आता था, तो मियाज थोड़ा दूसरे टाइप का रहता था ना।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
मैं सोचा इसको किया जाए।
हम्म हम्म।
ऐसे ऐसे करते करते सर भगवान की कृपा है और हम, हम कोई सहयोग नहीं है किसी से, ना बैंक से आज तक भी कोई सहयोग नहीं लिए है। इसमें हमें अच्छा लगता है। नौ हज़ार रुपया एक आदमी है, इनको भी देता हूँ मैं, मैं भी अपना बच्चे को साथ मैंने अपना खान पान अच्छा तरीका से बचत हो जाता है मस्त।
हम्म।
इसमें सर मैंने गाय एक दो तीन, ठीक है, और एक है, चार गाय मैंने अपने घर के तैयार किए, बच्चे हैं हमारे चार साल के अंदर में।
हम्म। वाह। वाह।
लेकिन मैंने सोचा कि जब ये गाय लेके आए ना, सोचा ये नस्ल पे काम किया जाएगा तो अच्छा होगा।
हम्म।
<laughs> पैसा था उसमें, बाहर में विदेश में रहता था, उन्नीस साल तक मैं गल्फ में नौकरी किया।
अच्छा अच्छा।
इसके बाद से मैं सोचा तो मैं उस डॉक्टर को पता किया तो उस नस्ल का बहुत, फिर जाके यूपी में एक डॉक्टर हैं उमेश जी, उनको मैं लेके आया, वो बोले मेरे पास है abs का semen.
हम्म हम्म।
तो मैं बोला वहाँ से मैं बोला कोस्ट, हम कोस्ट का तुम हमसे पाँच हज़ार रुपया ले लीजिए, नो प्रॉब्लम, <laughs> हमको abs ही चाहिए।
हम्म।
उसमें बड़ा चर्चित था, उसी का सिम का सर वो बच्चा है।
हम्म हम्म।
और ये भी सर गाय बहुत हमें मैंने अच्छा दी, और इन्हीं से पैसे से मिला जुला के मैं चलता हूँ और अपना काम चलता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इनसे थोड़ा बहुत जो बचता है इसमें कुछ कुछ थोड़ा बहुत जैसे कल खरीदना था, ऐसे ऐसे में अपना चलाते रहते हैं।
अच्छा अच्छा, यानी कि आप पूरा इसी के पैसे से पूरा डेयरी फार्म मैनेज कर रहे हैं।
जी जी, हमें सर कोई दूसरा सपोर्ट है ही नहीं है। हम भाई लोग हैं तो हम सारे माने अपने अपने शिफ्टेड में हैं।
सबसे बड़ा चीज़ है कि आपका जो जगह है बहुत ही अच्छा जगह का चुनाव है। अच्छा, ये वीडियो बहुत ही लंबा होते जा रहा है, लास्ट में हम आपसे जानना चाहेंगे कि अगर कोई नया पशुपालन करते हैं, क्योंकि आपको बहुत ही अच्छा अनुभव हो चुका है, तो उनको आप क्या सलाह देना चाहेंगे?
जी सर। जी। जी। हम उनको सलाह देंगे सर कि इसमें एक चीज़ है बंधने वाली, जैसे आप हमें फ़ोन कर रहे थे सर, हम एक बात बता रहे हैं, हमसे फ़ोन भी सर आप कीजिएगा ना तो मोबाइल भी बड़ी कम रखता हूँ मैं, दिन में गोबर उठाना है, मोबाइल रहेगा, दस को फ़ोन आएगा, हमें डिस्टर्ब होता है सर।
हम्म।
सॉरी सर आपकी फ़ोन नहीं उठाया इसके लिए <laughs> क्योंकि आप लोग भी कॉल किए थे तो बात नहीं हुई थी।
जी जी। हाँ। नहीं नहीं, कोई बात हाँ।
तो इसमें अगर अच्छा से किया जाए, बंधन हो के किया जाए, इनकी माने बिजनेस ना इनको माने सेवा की तरह से अगर किया जाए तो ये कभी भी घाटा नहीं देगी। ये हमारा अनुभव है, चार साल का अनुभव है।
जी जी जी।
ये लक्ष्मी है किसी को नुकसान नहीं दे सकती है। हमने सर चार गाय बनाया है तो मान लीजिए पचास पचास समझ दो लाख रुपये मैंने कमाया है ना, है?
हम्म हम्म
कमाई है, थोड़ा सा इसमें वेट करना पड़ता है।
हम्म
तीन साल के बाद लोग बताते हैं, ये बात हकीकत है कि तीन साल के बाद इसमें से पैसा दिखता है। तो मान लीजिए सर हमारी बाछी अगर तैयार हो जाएगी तो हमें भरोसा है कि कम से कम कुछ भी नहीं तो पचहत्तर अस्सी हज़ार की गाय बनेगी।
हम्म। वाह, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, जो ब्रीड में है हाँ बिल्कुल उतना आना इजी वे में आपको मिल जाएगा।
ठीक है सर, जो ब्रीड में है तो उतना तो हम समझ लीजिए पैसा। जी जी जी, यही सब है इसमें।
तो ये आपका एक एसेट्स तैयार हो गया, यानी लगन मेहनत से कोई भी लगाव से करे तो वो सक्सेस पाएंगे।
और जी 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 जी, सक्सेस होगा सर।
उसमें क्या क्या चीज रोल, मेन चीज भूमिका आएगा?
मेन मेन सर इसमें भूमिका है कि जो देखिए, ये नहीं कि हम गाय रखे हैं तो ससुरारी गए हैं, सड़ुआना गए हैं, हितई गए हैं, पुराना गए हैं, ये पहले आपको ये देखना है, इसके बाद ही आपको कोई काम है।
हम्म। जी जी।
इसके छोड़ के दूसरा आप काम कीजिएगा तो ये लॉस का बिजनेस हो जाएगा।
हम्म।
इसमें केयरे ही मेन इसमें है, जितने इसमें खटिएगा आप, जितना मेहनत कीजिएगा, जितना फार्म पर रहिएगा, उतना ही आपका इनकम होगा। इसमें रहना ही आपका पैसा है।
जी जी।
जी
हमारे चैनल पे आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बहुत अच्छा जानकारी दिया।
सर, thank you आपका भी सर, thank you sir, आपका इंतजार कर रहे थे सर, बहुत बहुत शुक्रिया, हम खुश हो गए सर आपको देख के सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर, thank you sir.
जी जी धन्यवाद।